Hello students, today I will teach you story The Blue Jackal. Blue Jackal means नीले कलर का सियार। A hungry jackal went to city in search of food. एक भूखा सियार, जैकाल को सियार बोलते हैं। जैकाल शहर में जाता है भोजन खोजने के लिए। A group of dogs started chasing him और कुत्ते के ग्रुप वाले सारे उसको खोजने लगते हैं। The jackal jumped into drum to hide. Jackal जो है ड्रम के ऊपर कूदता है छिपने के लिए which was filled with blue dye जो कि ब्लू कलर के डाई से मतलब ब्लू कलर के रंग से पूरा भरा हुआ था। एंड ही बिकेम ब्लू वो जो है ब्लू कलर का हो गया। He went back to forest वे फिर से जंगल वापस आया and called himself the guard of the forest और खुद को वो जंगल का रक्षक कहने लगा। द एनिमल्स बिलीव्ड सारे जानवर उसके ऊपर विश्वास करने लगे। Him and made him the king of the forest और उसे आ, मतलब किंग बना दिया गया फॉरेस्ट का जंगल का। The lion and elephant became the guard of jackal. जो शेर था और हाथी थे वो लोग उसके रक्षक बन गए जैकाल के। वन नाइट एक रात सम जैकाल वेयर हॉलिंग कुछ जैकॉल्स मतलब अपनी आवाज़ में बोलने लगे, हुआ हुआ करके बोलते हैं ना तो ऐसे बोलने लगे। And he also started howling और वो भी ऐसे ही बोलने लगा। द एनिमल्स वेयर शॉक्ड सारे जानवर जो है आश्चर्यचकित हो गए कि ये क्या हो रहा है, उसको देखकर to see him behaving this way उसके इस बिहेवियर को देख के वो सब आश्चर्यचकित हो गए। The tiger and lion punched on him angrily tiger और लायन मतलब शेर और चीता दोनों जो है उसको गुस्से में झपट लिए। The animals threw out jackal from the forest और एनिमल्स सारे जो है मिलके जैकाल को जंगल के बाहर फेंक दिए। मॉरल ऑफ़ द स्टोरी इसकी स्टोरी का मॉरल ये है कि the true nature of a person can not be hidden for long मतलब कि कि जो आदमी की नेचुरली पर्सनालिटी होती है, वो बहुत दिनों तक की छिपी नहीं रह जाती है। जो मनुष्य की असलियत होती है, बहुत दिनों तक की छिपी नहीं रह सकती है। ओके? बेटा इसको प्रैक्टिस कीजिए।